हालो एब्रिवन वेल्कम टू अलकाहॉवी जंक्षन दोस्तों आज मैं आपके साल कलाकन की रैस्पी सेयर कर रही हूँ जो बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं कलाकन और यहां पे मैं बना यह मैं एक लिटर तक दूद ले सकते हैं और दूद आफ फूल क्रीम ले्ए इसको हम अच्छे से सुखाएंगे आप आप चाहे थो बाहर से भी खराइब क्या होता है उतना फ्रेश नहीं होता है और यहां पर मैंने रूम टेंपुरेचर वाला दूद लिया है तो услов jar कि जो गों दिया है यह बिलकुल ओपशनल है अगर आप केसर या क्लाकन मुणाथे तब ही आपको केसर डालने की जुरत है नहीं तो केसर डालने की आपको बिलकुल yön जुरत नि ने लिए तो और उपर से इसमें थोड़ा सा थणना पानी डाल देंगे छानने के बाद ताकि दूद में जो थोड़ा सा खटा पर आजाता है पनीर में वो हट जाए तो यहां पर हमने डाल दिया है थणना पानी और इसका सारा पानी मच्छे से निचोड लेंगे इधर देख सकते हैं हमारा दूद भी बॉयल हो चुका है लगबग आधा हो चुका है बॉयल हो कर और पनीर को भी हम अच्छे से बसल लेंगे क्योंकि इसमें गुठ्लिया गुठ्लिया ना रहे तो इसको अच्छे से हाथों से मसल लेते हैं देखे दूद हमारा लगबग आधा पक चुका है अब हम इसमें पनीर को एड़ कर देंगे जैसा कि मैंने पहले भी बताया आप दूद की quantity लगबग एक लीटर तक रख सकते हैं क्योंकि दूद को सुखने में थोड़ा सा टाइम लगता है इसलिए मैंने 700 ml ही लिया था और इस स्टेज पर आप चाहे तो दो चम्मच से चार चम्मच मिल्क पॉडर भी आड़ कर सकते हैं और यहां पर हमने आड़ कर दिया यह केसर वाला दूद जो कि मैंने पहले ही भी बताया था यह बिल्कुल आप्शनल है साथ में मैंने डाली है तीन से चार कुटी हुई इलाईची और मैंने डाला है सुगर सुगर आप अपने टेस्ट के एकॉर्डिंग डाले जितना आप मीठा पसंद करते हों गाइस देख सकते हमारा कलाकंद बलकर बिल्कुल रेड़ी है इसकी कंसिस्टेंसी ज्यादा थीक नहीं रखनी है और यहां पर मैंने एक मोल लिया है जिसको मैंने घी से ग्रिश कर लिया है और इसमें हम ट्रांसफर कर देते हैं अपना कलाकंद का जो यह हमने पेस्ट बना अब मैं इसको गार्णिश करने वाली हूँ कटेवे बदाम से आप चाहे तो पिस्ता से भी इसको गार्णिश कर सकते हैं साथ में मैंने डाल दिया केसर के कुछ धागे अब हम इसको पहले रूम टेंपरेचर में रखेंगे उसके बाद इसको एक से दो घंटे हम फ्रिज में रख देंगे पहले हमें इसे थोड़ से ठंडा कर लेंगे तब हमें फ्रीज में रखना है यह देखे हमारा कलाकन बिल्कुल बनकर सेट हो चुका है आप चलिए हमको इसको पीसेज में कट कर लेते हैं दस्तों आप देख सकते हैं यह कितना अच्छा लग रहा है इसको बहुत ही प्यार से बहुत ही धीरे से आप निकाले क्योंकि यह बहुत ही सॉफ्ट होती है तो दोस्तों देखे हमारा कलाकन बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है और यह देखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में उतना ही टेस्टी लगता है तो एक बार मेरी इस रेस्पी को आप जरू ट्राइ करें जैसा कि festive season चल रहा है तो आप इसे फैस्टीबल में भी बना सकते हो किसी occasion में भी बना सकते हो तो गाइस मेरी आज की वीडियो कैसी लगी जरू बताएगा और हाँ वीडियो अच्छी लगी तो बस वीडियो को लाइक सेर करना बिलकुल न भूले और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दे तो आज के लिए बस इतना ही मिलती हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई